नमस्कार, स्वागत है आपका अपने EXAMVAT में। चलिए चर्चा की जाए CUET को लेके। और CUET को लेके हमने अपने लास्ट सेशन में बताया था आपको कि हम टॉप यूनिवर्सिटीज़ की चर्चा करेंगे, उनकी फीस स्ट्रक्चर्स पे बात करेंगे, हॉस्टल फैसिलिटीज़ पे बात करेंगे, हर एक विषय पे चर्चा करनी बहुत ज़रूरी है। जब भी आप CUET की तैयारी करते हैं, मैं अपने पिछले दो से तीन साल के एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ, स्टूडेंट्स मैक्सिमम गलती क्या करते हैं, यूनिवर्सिटीज़ का सही से ना चुनना, यूनिवर्सिटीज़ का चुनाव ना करना। दूसरी सबसे बड़ी गलती करते हैं, फेक र्यूमर्स के चक्कर में आ जाते हैं और उसके चक्कर में ये अपना एक सही यूनिवर्सिटी तक नहीं पहुंच पाते। देखिए, ये कहना कि एमए ही तो करना है, कहीं से भी कर लेंगे, देखिए कहीं से भी करना है तो CUET मत दीजिए, और CUET दे रहे हैं तो फिर वहाँ से करिए जहाँ से हो सकता है आपके गांव में आज तक किसी ने ना करी हो। JNU आइए, BHU जाइए, DU जाइए, और बाकी यूनिवर्सिटीज़ हैं, मैं बताता हूँ। सो आज का ये पूरा सेशन आधारित है देश भर के टॉप वो फाइव यूनिवर्सिटीज़ जहाँ पढ़ना अपने आप में एक बेहतर स्टेप माना जाएगा। सो, जैसा कि आप जानते हैं CUET के एप्लीकेशन फॉर्म्स आ चुके हैं, EXAMVAT पे हमने उसकी सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है और आशा करते हैं वो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच गई होगी। उसके अलावा मैंने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स तक अभी भी इन्फॉर्मेशन नहीं कि CUET क्या है, तो मेरी रिक्वेस्ट है आप लोग इतना सा फ़र्ज निभाइए कि CUET से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन अपने स्टेटस पे डालिए, लोगों को समझाइए कि CUET क्या है, MA के अंदर एंट्रेंस दे के आगे बढ़ने का एक अच्छा तरीका है, बीएड करने का, MBA करने का एक अच्छा तरीका है। सो उसके लिए अपने साथियों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, अपने गांव के बच्चों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, ये आपके कंधों पे निर्भर करता है कि आप कितना स्टेप लेते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं आज पॉलिटिकल साइंस की टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ की, जहां पढ़ना एक ड्रीम होता है। सबसे पहली यूनिवर्सिटी आपके सामने ऑफकोर्स JNU है। अगर हम बात करते हैं JNU की, तो JNU आपको पता है ऑल इंडिया रैंक इसकी जो है वन है, ठीक है, ऑल इंडिया रैंक क्या है, वन है यूनिवर्सिटीज़ के हिसाब से। लेकिन अगर हम पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो पॉलिटिकल साइंस में भी ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक पे आता है। इसके कई रीजंस हैं, वो मैं बताऊं उससे पहले यहाँ पे बता दूं, अगर आप JNU के अंदर एडमिशन प्राप्त करते हैं, JNU के कट ऑफ क्लियर करते हैं, तो यहाँ पे हॉस्टल सबको मिल जाता है, हॉस्टल फैसिलिटीज सबके लिए हैं। गर्ल्स बॉयज़ टोटल 19 हॉस्टल हो गए हैं, पहले 18 थे, 19 हॉस्टल हो गए हैं। उसके अलावा यहाँ पे जो कोर्सेज अवेलेबल तीन कोर्सेज में आपको देखिए एग्जाम एक ही देना है, आपको एग्जाम सिर्फ किसका देना है, पॉल साइंस का देना है। आपको एग्जाम किसका देना है, सिर्फ पॉल साइंस का देना है। अब पॉल साइंस के एग्जाम से आप तीन कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, PISM में ले सकते हैं, POLM में ले सकते हैं, IRM में ले सकते हैं। तीन कोर्स हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं। टोटल सीट अप्रोक्स 250 है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो सीट्स हैं वो 123 के अराउंड PISM में है, ठीक है। पॉल साइंस विद IR जो है उसमें 123 के आसपास सीट है। POLM ये शुद्ध पॉलिटिकल साइंस है, IRM ये शुद्ध IR है, प्योर IR जो है वो IRM कहलाता है। यहाँ पे दो स्कूल हैं, एक का नाम SIS है, SIS आपको प्रोवाइड कराता है PISM और P IRM के कोर्सेज, और एक बिल्डिंग जो है वो है ट्रिपल एस। ट्रिपल एस आपको प्रोवाइड कराता है यहाँ पे कौन सा कोर्स, POLM का शुद्ध पॉलिटिकल साइंस आपको मिलता है ट्रिपल एस में। सो, यहाँ पे अगर आप देखें हॉस्टल फैसिलिटीज़ के अलावा ये कोर्सेज यहाँ पे मिल गए आपको। फीस इतनी कम है कि आपका एक दिन का कईयों का खर्चा भी इससे ज़्यादा होगा। लगभग एक सेमेस्टर की एक सौ आठ रुपये के आसपास फीस है, ठीक है, यानी कि कईयों का एक दिन का खर्चा इससे ज़्यादा होगा, मैं मान के चलता हूँ। हॉस्टल फीस की बात करूँ अगर, तो मैथ्स का खर्चा लगभग तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार रुपये पर मंथ आता है, तो अपन तीन हज़ार मान के चलते हैं, जिसमें आप अगर ढाई लाख से कम इनकम है तो दो हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्कॉलरशिप भी आ जाती है। बेस्ट यूनिवर्सिटी है आपके एकेडमिक्स के लिए। अगर आप सच में एकेडमिक्स में जाना चाहते हो तो आप POLM में एडमिशन लीजिए, लेकिन अगर आप यूपीएससी तैयारी भी करना चाहते हो और एकेडमिक्स भी जाना चाहते हो तो आप PISM में एडमिशन लीजिए, IRM में एडमिशन लीजिए, ठीक है। यहाँ पे इन दोनों कोर्सेज में आपको टाइम ठीक ठाक मिलेगा, IRM में भी ठीक ठाक टाइम मिल जाएगा और PISM में भी ठीक ठाक टाइम मिल जाएगा यूपीएससी की तैयारी के लिए। लेकिन POLM में आपको टाइम नहीं मिलेगा आपकी यूपीएससी की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। कट ऑफ जो है वो 210 से लेकर 230 मैक्सिमम जाएगी जनरल कैटेगरी के इस साल भी, पिछले साल काफ़ी कम रही थी, लेकिन इस साल भी 210 से लेकर 230 के बीच में कट ऑफ जाएगी ही जाएगी जनरल कैटेगरी की। इससे कम होने के चांसेस लगते नहीं है कि ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है। यहाँ अगर हम बात करें, ये नया हॉस्टल आपके सामने है, बराक हॉस्टल नया बना है, अभी इस साल खुल जाएगा। फैसिलिटीज़ के मामले में ए वन है एकदम, JNU के सबसे बेस्ट फैसिलिटीज़ इसमें अवेलेबल हैं। गर्ल्स हॉस्टल ऑलरेडी काफ़ी अच्छे बने हुए थे, अब देखना है कि ये हॉस्टल गर्ल्स को अलॉट होता है, बॉयज़ को अलॉट होता है। तो आप लोग आएंगे तो जो नए एडमिशन्स होंगे उनको ये हॉस्टल अलॉट होने वाला है। ये हमारा JNU का एडमिन है, बाकी JNU के बारे में आप सब जानते हैं। यहाँ पे ट्रिपल एस और SIS ये दो बिल्डिंग्स हैं, दो सेंटर्स हैं जो आपको ये कोर्स प्रोवाइड कराते हैं, पॉल साइंस, IRM और PISM के, ठीक है। तो ध्यान रहे आपको, इंडिया की सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी जो है वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, न्यू दिल्ली में है और हॉस्टल फैसिलिटीज़ सबके लिए है। फीस नाम मात्र की लगती है यहाँ पे। आप बिल्कुल गरीब घर से, बिल्कुल गरीब घर से, दो समय टू टाइम का अगर खाना भी नहीं है घर पे खाने के लिए, वो बच्चा भी इस विश्वविद्यालय में आके पढ़ सकता है, आगे अपने सपने पूरे कर सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं सेकंड टॉप यूनिवर्सिटी। आप कहेंगे साहब DU को क्यों नहीं डाला आपने और यूनिवर्सिटीज़ को क्यों नहीं? देखिए university of Hyderabad, university of Hyderabad the best university after the JNU। इसे हम लोग दूसरा JNU कहते हैं। क्यों कहते हैं, उसके पीछे रीज़न है। एक तो यहाँ के एकेडमिक्स बहुत अच्छा है, एकेडमिक्स JNU की तरह ही काफ़ी अच्छा है, रेगुलर क्लासेस, आपका असाइनमेंट्स हो, जो भी चीज़ें हैं, रीडिंग्स हो, उसके बाद कॉन्फ्रेंसेस हो, पूरी JNU की तरह यहाँ पे होती हैं। सबसे अच्छी बात ये है। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद हैदराबाद में लोकेटेड है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे सो यहाँ सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आप देखते हैं वो आती है कि फीस स्ट्रक्चर बहुत हाई नहीं है, JNU से थोड़ा ज़्यादा है, पाँच से छः हज़ार रुपये फीस है, लेकिन लेकिन यहाँ सीट्स कम हैं, ठीक है, सेवेंटी प्लस सेवेंटी करके हैं, तो यहाँ पे सीट्स कम है। लेकिन अगर आप टारगेट कर रहे हैं एक अच्छा university for masters, then hostel और एकेडमिक्स के हिसाब से University of Hyderabad is the best university in India after the JNU. तो ये आपके लिए सेकंड टॉप यूनिवर्सिटी हो सकती है एकेडमिकली, क्योंकि यहाँ पे सार, एक तो सारा पढ़ाई इंग्लिश में ही होता है, ये याद रखिएगा। एकेडमिक्स में कई लोग सोचते होंगे हम हिंदी माध्यम के हैं, हम हिंदी माध्यम में पढ़ाई करना चाहते हैं, हम इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ के एकेडमिक्स में अच्छा नहीं बन सकते। देखिए बन कहीं भी सकते हैं, लेकिन जब आप इंटरनेशनल बात करते हैं, जब इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में जाएंगे तो वहाँ पर आपका इंग्लिश स्ट्रांग होना चाहिए, आपकी रीडिंग्स, आपके पेपर्स एक प्रॉपर इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे तभी कंसिडर किए जाते हैं, हिंदी वाले कंसिडर नहीं किए जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लैंग्वेज बैरियर से आगे निकलिए। अगर आप लैंग्वेज बैरियर में अटके हुए हैं तो फिर कुछ नहीं होने वाला। तो यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद को भी अपनी लिस्ट में जरूर चुनिएगा, मेरी एडवाइस मान के हॉस्टल यहाँ भी सबको मिल जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। थर्ड बेस्ट यूनिवर्सिटी है BHU। यहाँ पे IR नहीं होता है, यहाँ पे केवल पॉल साइंस होता है, ठीक है। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आप जानते हैं, BHU बनारस में लोकेटेड है और ये यूनिवर्सिटी भी काफ़ी अच्छी है मास्टर्स के लिए। इसके कई एफिलिएटेड कॉलेज भी हैं, ठीक है, आप उनमें भी एडमिशन ले सकते हैं। मेन कैंपस जो है, मेन कैंपस में भी आपको एडमिशन, मेन कैंपस ज़्यादा बेटर एडमिशन मिलना। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो है ये भी एकेडमिक्स के लिए काफ़ी ठीक है। एकेडमिक्स में अगर आप जाना चाहते हो तो यहाँ पे पीएचडी में कुछ योजनाएं चल रही हैं जिनमें आपको डायरेक्ट विदेश भेजा जाता है छः महीने की इंटर्नशिप के लिए। कुछ इन्होंने कोलैबोरेशन किए हैं और वर्तमान सरकार के समय इसके फंड भी काफ़ी बड़े हैं, तो उसका फ़ायदा सीधा सीधा स्टूडेंट्स को मिल रहा है। तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को आप टारगेट कर सकते हैं अपनी आगे की पढ़ाई के लिए, अगर आप पॉल साइंस टारगेट कर रहे हैं तो, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं साथियों, फिर हम आते हैं फोर टॉप यूनिवर्सिटी की। अब हम बात करते हैं फोर्थ टॉप यूनिवर्सिटी में आती है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। कई लोग सोच रहे होंगे सर आपने जामिया का नाम नहीं लिया, जामिया का अभी CUET में शामिल होगी कि नहीं होगी इसका कोई जो प्रूफ है वो मिला नहीं है, या फिर कहें कि इनका कोई भी अभी लेटर पब्लिश नहीं हुआ जिसमें ये कहा गया हो कि हम CUET का पार्ट है। टोटल सीट डीयू में जो है वो 600 है, लेकिन इस 600 में सब पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। सबसे बड़ी बात है जिन्होंने डीयू से ऑनर्स किया है, जिन्होंने डीयू से ऑनर्स किया है वो स्टूडेंट यहाँ की 50% सीटों पर कब्जा करते हैं, यानी कि 300 सीट तो उनके लिए रिजर्व हैं। उस पर आप नॉर्मल जो डीयू से नहीं पढ़ा है, इवन डीयू का जो बीए प्रोग्राम किया हुआ है जिसने, प्रोग्राम वाला भी उस सीट पर फाइट नहीं करता है। केवल इस पर कौन फाइट करता है, ऑनर्स वाला बच्चा ही फाइट कर सकता है। तो डीयू से बीए ऑनर्स, यूजी ऑनर्स करने वाले छात्र छात्राओं के लिए 300 सीट्स रिजर्व हैं। अब बची 300, तो इन 300 सीट पे आप कहीं से भी पढ़ के आए हैं, आपने बीए प्रोग्राम किया है डीयू से, कुछ भी किया है, ये आपको 300 सीट पे फाइट करना होता है। टोटल सीट्स हैं 600। हॉस्टल की आस छोड़ दो, हॉस्टल यहाँ पे नहीं है, बहुत रेयर है हॉस्टल मिलना, एक या दो लोगों को मिलता है पूरी क्लास में। तो ये आप ध्यान रहें, अगर डीयू आप आ रहे हैं तो आप मान के चलिए आपका महीने का टेन के खर्च होना तय है, क्योंकि रूम लेके बाहर रहना पड़ेगा अगर हॉस्टल नहीं मिला। हॉस्टल मिलता है तो भी पाँच से छः हज़ार रुपये पर मंथ का खर्चा है हॉस्टल में भी। तो यहाँ पे ध्यान रखें आप, CUET के थ्रू अगर डीयू टारगेट कर रहे हैं तो डीयू मोस्टली वो टारगेट करते हैं जिनको यूपीएससी की तैयारी करनी होती है प्रॉपर।
मैक्सिमम देखा गया है कि डीयू के अंदर लोग अटेंडेंस लगाने नहीं आते हैं, ठीक है, अटेंड क्लासेज ही अटेंड नहीं करते हैं, सीधा एग्जाम देने आते हैं, रीडिंग्स उनके पास होती है, पढ़ के एग्जाम दे जाते हैं, एमए की डिग्री होती रहती है और साथ में यूपीएससी की तैयारी करते रहते हैं। तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी टारगेट कर रहे हैं तब आप डीयू आइए, अदरवाइज एकेडमिक्स के लिए डीयू मैं एडवाइस नहीं करूंगा कि आप 10 से 15 हज़ार रुपये पर मंथ आप खर्च करिए। टीचर्स अच्छे हैं लेकिन क्लासरूम में मोस्टली स्टूडेंट अवॉइड करते हैं क्लास करना यूपीएससी या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के चक्कर में। तो अगर आप एकेडमिक के हिसाब से आ रहे हैं तो जेएनयू बेस्ट है दिल्ली में, जामिया भी ठीक है एकेडमिक्स के लिए, और आपका फिर यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद वगैरह जो है उनको आप टारगेट करिए। तो टोटल सीट्स हैं साथियों यहाँ पे 600, ठीक है, तो सीट्स बहुत हैं। चलिए आगे हम बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। फिफ्थ बेस्ट यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें तो ये है पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी। पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी आपकी पौंडीचेरी में जो पौंडीचेरी विश्वविद्यालय है ये एक्चुअली पीआईएसएम वगैरह के लिए काफ़ी अच्छा है। पीआईएसएम, आईआरएम ऐसे कोर्सेज, आईआर वाले कोर्सेज हैं, उनके लिए बेस्ट माना जाता है पौंडीचेरी, ठीक है। तो आप पौंडीचेरी को टारगेट कर सकते हैं अगर आपको आईआर की पढ़ाई करनी है तो, ठीक है। तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है पौंडीचेरी, लेकिन इसकी फ़ी थोड़ी ज़्यादा है, महंगा है, तो हर किसी के लिए अफोर्डेबल नहीं है, ठीक है, महंगा है थोड़ा तो हर किसी के लिए अफोर्डेबल नहीं है, लेकिन इसको आप टारगेट कर सकते हैं एज ए यूनिवर्सिटी अगर आप एमए करना चाहते हैं तो। चलिए अब मैं थोड़ी सी आपसे बात कर लेता हूँ कुछ और यूनिवर्सिटीज़ पे। अगर मैं अदर्स की बात करूँ साथियों तो अदर्स में आपके पास फिर बसती हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी, टू, 2009 में स्टैब्लिश हुई थी, 2009 में स्टैब्लिश हुई थी वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, जिसमें आपका सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात है, गुजरात काफ़ी सही है, गुजरात है आपका। उसके अलावा आपके पास हरियाणा आता है, हरियाणा सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा आपके पास हिमाचल है, आपके पास हिमाचल है। हिमाचल के अलावा आप उड़ीसा को टारगेट कर सकते हो। उड़ीसा के अलावा आपके पास ऑप्शन जो आता है केरला आता है, केरला है। केरला के अलावा आपको कर्नाटका है, ठीक है। इसके अलावा आपका South Bihar central university, USB, central university of South Bihar, ये आपके पास एक ऑप्शन के तौर पे आता है, ठीक है। ऐसे ही CUTN Tamil Nadu है, इसको आप टारगेट कर सकते हो। तो ये कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आप टारगेट कर सकते हो अगर आपके पास और ऑप्शंस नहीं बचे हैं तो। ये एक मैं कह सकता हूँ कि लास्ट ऑप्शन के तौर पर रखिए आप, और कोशिश करिए कि आप पहले टारगेट पे जेएनयू रखिए, दूसरे पे आप यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद रखिए, उसके अलावा आप फिर BHU में जाइए, BHU के अलावा आप डीयू को टारगेट करिए, डीयू के बाद आप और जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें आपका पौंडीचेरी आ जाता है, इसको टारगेट कर सकते हैं। तो पांच यूनिवर्सिटी जो हैं एकेडमिकली आप देखें तो काफ़ी ठीक है, आप इनको अपना पहला टारगेट बनाइए। ये यूनिवर्सिटीज़ को आप सेकेंडरी रखिए, ज़्यादा बेटर होगा। हवा में तीर मत मारिए, सोच समझ के यूनिवर्सिटी चुनिए और हर किसी की बातों में आके भी कोई डिसीजन मत ले लीजिए। किसी भी यूट्यूबर को देख के एकदम अंधा विश्वास मत कर लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ मेरे ऊपर ही एकदम ब्लाइंड ट्रस्ट करो, आपको अगर बेहतर लगता हो ट्रस्ट करिए, अदरवाइज कोई बात नहीं है, ठीक है। सेशंस अगर आपको बेटर लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने साथियों के साथ, और यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आने वाले नोटिफिकेशंस नहीं मिलेंगे। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी दबाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और हमारा Telegram चैनल जो है उससे ज़रूर जुड़ जाएं। Telegram पे आपको अपडेट तुरंत मिल जाता है, यूट्यूब पे टाइम लगता है अपडेट आने में। आगे हम बाकी सारे कोर्सेज के भी लेके आएंगे, यूनिवर्सिटीज़ लाइफ साइंस है, इसके अलावा आपका वाइल्ड वाइल्ड जो आपका वाइल्ड लाइफ साइंस है इसका हो गया, इसके अलावा आपका जो साइंस के जूलॉजी हो गया, जियोग्राफी हो गया, इनकी बात करें हम, हिस्ट्री है, हिंदी लिटरेचर है, इन सब की यूनिवर्सिटीज़ की हम लिस्ट बना के आपको देंगे और एक लिस्ट हम Telegram चैनल में भी अपलोड करेंगे। प्लीज़ आप Telegram से जुड़ जाएं। साथ ही साथ हमारे कोर्सेज चल रहे हैं, तो कल हमारा न्यू ईयर ऑफर आने वाला है, तो न्यू ईयर ऑफर में आप कोर्सेज को सस्ते रेट पे खरीद पाएंगे। तो कल 24 आवर के लिए वो एक्टिवेट होगा लिंक, और 24 आवर में जो खरीद लेगा वो खरीद लेगा, उसके बाद वापस से कोर्सेज के रेट सेम हो जाएंगे। तो कल हम लेके आ रहे हैं new year offer for all courses, तो जुड़ना ना भूलें, खरीदना ना भूलें। पेड क्लासेस बहुत हेल्प करेंगे और हमारे मैक्सिमम टीचर्स जेएनयू से हैं, जेएनयू में पढ़ रहे हैं या जेएनयू से पास आउट हो चुके हैं, वही लोग हैं। तो आपको देश की नंबर वन यूनिवर्सिटी तक लाने में वो पूरा योगदान देंगे अपना। आपको थोड़े पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं, कोई बात नहीं, उतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन आपका एक साल बचेगा और एक सपनों के विश्वविद्यालयों तक पहुंचाने में आपको हम मदद करेंगे। और अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट कर दीजिए। साथ ही साथ हमारा व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है, उस पर आप मैसेज कर सकते हैं। Telegram के जो ग्रुप डिस्कशन वाला कॉलम है वहाँ जाके मैसेज कर सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं। आप सबका शुक्रिया। फिर भी किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट करना मत भूलिए। मिलते हैं आपसे किसी नए सेशन में विद अदर सब्जेक्ट। आपका कौन सा सब्जेक्ट है कमेंट करके बताइए, किस सब्जेक्ट के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, क्या दिक्कतें आ रही हैं बताइए, ताकि हम उस हिसाब से कंटेंट आपके लिए रेडी कर सकें। चलिए मिलते हैं आपसे शाम को किसी एक नए सेशन में। शुक्रिया।